नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Harshit Choubey और आज हम बात करेंगे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच जो फर्स्ट ओडीआई मैच खेला जाने वाला है उसके बारे में। dream11 की टीम देखेंगे, हर एक प्लेयर के बारे में हम बात करेंगे और मैं आपको एक बार और रिमाइंड करा देता हूं, फर्स्ट ओडीआई ओडीआई मैच है, काफ़ी सारे लोग टी ट्वेंटी के अकॉर्डिंग यहाँ पे टीम बना रहे हैं। तो क्या आज के मैच की टीम हो सकती है, किस प्लेयर को हमें कैप्टन वाइस कैप्टन करना है और अफगानिस्तान से कौन से प्लेयर्स आज हमें विन कराने वाले हैं, चलिए वीडियो में सब कुछ हम बात करेंगे। उसके पहले जो भी मेरा दोस्त पहली बार वीडियो देख रहा है, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप लास्ट तक रुकना और लास्ट में जाके अगर आपको लगा कि हाँ यूजफुल इन्फॉर्मेशन भाई ने दी है तो आप लास्ट में जाके वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल पे अगर पहली बार जुड़ रहे हो, पहली बार अगर आप देख रहे हैं, पसंद आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन भी कर दे। क्यों करना है? क्योंकि यार लगातार काफी सारे मैचेस मैं कवर कर रहा हूँ जिनके वीडियोस भी आपको मिलते हैं और टीम भी आपको टेलीग्राम पर मिलती है, तो सब्सक्राइब करके आप जुड़ सकते हैं। इंडिया वाली सीरीज भी लगातार चल रही है, साथ ही साथ वुमेन मैचेस तो मैं मोस्टली कवर करता हूँ, आप देखते भी हैं। चलिए सीधा मैच के बारे में बात करेंगे। उसके पहले टेलीग्राम चैनल पे आ जाना क्योंकि फर्स्ट मैच है तो लाइनअप में हो सकता है जो लाइनअप मैं आपको प्रोवाइड कराऊं ज़्यादातर तो सेम ही होती है, एक आध दो अगर चेंजेस होते हैं तो अपडेट के साथ फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। तो फाइनल टीम अगर देखना चाहते हो तो फाइनल टीम आप टेलीग्राम पे हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। टॉस के बाद फाइनल टीम, फाइनल अपडेट और साथ ही साथ पिच रिपोर्ट भी आपको प्रोवाइड हो जाएगी। तो टेलीग्राम पे आ जाना, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से भी ज्वाइन कर सकते हो। कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट आपको पिन मिलेगा कुछ इस तरीके का, तो आप उस पर टैप करके, मैंने ही किया है उस तरीके का कमेंट आपको मिलेगा, यहाँ पे आपको दिख रहा है, तो उस पर टैप करके सीधा आप आ सकते हैं टेलीग्राम पे। फाइनल टीम, फाइनल अपडेट सब कुछ आपको यहीं पे मिल जाएगा। बाकी वीडियोस में भी हम सारे प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे। चलिए सबसे पहले पिच रिपोर्ट से शुरुआत करते हैं। महिंद्रा राजपक्षे स्टेडियम में मैच है और यहाँ पे आप देख सकते हो हम्बनटोटा में मैच है। और पिच रिपोर्ट अगर हम देखें तो बैटर्स फ्रेंडली पिच होने वाली है और सीमर्स को थोड़ा सा सपोर्ट है, सीमर्स थोड़ा सा बेहतर करेंगे। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर देखें 270 है और मेरा मानना है अगर पाकिस्तान फर्स्ट बैट कर रहा है तो 300 भी टच कर सकता है। और अफगानिस्तान की बैटिंग भी इतनी कम नहीं है, अगर अफगानिस्तान फर्स्ट बैट कर रहा है तो 200 से 250 तक तो अफगानिस्तान भी पहुंच ही सकता है। नो डाउट पाकिस्तान की बॉलिंग काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन अफगानिस्तान के पास कुछ कमाल के बैट्समैन हैं जो आपको इतना स्कोर तो डेफिनेटली पहुंचा देंगे टीम का। चलिए सीधा हम रिसेंटली प्लेड मैचेस देख लेते हैं इसी वेन्यू के ऊपर। लास्ट मैच हुआ है 7 जून 2023 और पाकिस्तान अफगानिस्तान का ये मैच है। यहाँ पे देख सकते हो 116 अफगानिस्तान ने बनाए, श्रीलंका ने ईजिली चेस कर लिया। 50 ओवर ये मैच था, श्रीलंका ने 9 विकेट से मैच जीत लिया, पेसर्स ने सात विकेट, स्पिनर्स ने 4 विकेट। और उसके पहले वाला मैच देखें, श्रीलंका ने 323 बनाया, अफगानिस्तान 191 बना पाया। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं पेसर्स ने 5 विकेट, स्पिनर्स ने 11 विकेट। उसके पहले वाला मैच अगर हम देखें तो श्रीलंका ने 268 बनाए थे, अफगानिस्तान ने वो मैच जीत लिया था। तो सिर्फ एक ही मैच अफगानिस्तान ने जीता है पिछले तीन मैचेस में, और पेसर्स ने 9 विकेट, स्पिनर्स ने 3 विकेट। यहाँ पे आपको एक बात ऑब्जर्व करना पड़ेगा कि तीनों मैचेस में पहली बात तो विकेट्स गिरे हैं, और सिर्फ इस मैच में श्रीलंका का एक विकेट गिरा है, बाकी हर मैच में देख लो श्रीलंका के भी विकेट्स गिरे हैं, तो विकेट्स गिरते हुए नजर आ रहे हैं, इसलिए बॉलर्स और ऑलराउंडर्स की इंपॉर्टेंस थोड़ी सी ज़्यादा है। बाकी आप देख भी सकते हैं पेसर्स को भी विकेट्स मिले, स्पिनर्स को भी लगातार विकेट्स मिले। अफगानिस्तान के पास कमाल के स्पिनर हैं और अगर हम बात करें पाकिस्तान की तो पाकिस्तान शुरुआत से ही पेसर्स के लिए जाना जाता है, कमाल के पेसर्स पाकिस्तान के पास हैं। चलिए हेड टू हेड देख लेते हैं। टोटल चार ही मैचेस हुए हैं अभी तक और चार के चार मैचेस पाकिस्तान ने जीता है। अफगानिस्तान तो अभी तक एक भी मैच नहीं जीत पाया। अफगानिस्तान ने लास्ट मैच 2023 2019 में खेला था दोनों के बीच last head to head. Afghanistan ने 227 बनाए थे, पाकिस्तान ने उसको चेस कर लिया था। बाकी आप स्टैट्स रीड कर सकते हैं। राशिद खान ने उस मैच में अच्छा किया था, नबी ने एक विकेट, मुजीबुर रहमान ने दो विकेट और यहाँ पे बाबर आजम ने भी अच्छा किया था। शाहीन शाह अफरीदी छा गए थे, चार विकेट निकाल के दिए थे। चलिए आगे बढ़ते हैं, सीधा पॉसिबल इलेवन की बात करते हैं। अफगानिस्तान की पॉसिबल इलेवन कुछ इस तरीके की है, बाकी कोई भी चेंज होता है टेलीग्राम पे मैं आपको बता दूंगा। फर्स्ट मैच है, बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग है और स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि फर्स्ट मैच है। फर्स्ट मैच में बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग आपको टीम पता होना बहुत जरूरी है अगर आपको टीम बनानी है। चलिए I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। सीधा अब हम प्लेयर्स पे आ जाते हैं और सबसे पहले बात करते हैं गुरबाज के बारे में। गुरबाज के बारे में काफ़ी सारे लोग तो जानते हैं क्योंकि बहुत सारी लीग्स खेलते हैं, लेकिन मैं एक सीक्रेट आपको बता देता हूँ, रिस्की प्लेयर रहते हैं। एवरेज जरूर देख लो, थर्टी एट का एवरेज ठीक ठाक होता है ओडीआई के अंदर, लेकिन पिछले कुछ मैचेस देख लो, या तो बहुत बड़ी पारी खेलेंगे या तो फिर बहुत बेकार पारी आपको खेलते हुए नजर आते हैं। तो आज के मैच में क्या करना है, सेफ जाना है तो गुरबाज को अपनी टीम में रख रख लो, लेकिन मुझे डर लग रहा है शाहीन शाह अफरीदी शुरुआत में आएंगे, हरीश रऊफ शुरुआत में आएंगे, नसीम शाह शुरुआत में आएंगे। तीनों कमाल के क्वालिटी पेसर्स पाकिस्तान के पास हैं और गुरबाज आ रहे हैं ओपनिंग, तो मुझे खतरा लग रहा है कि भाई शुरुआत में विकेट गिर सकता है। तो मैं स्मॉल लीग में रिस्क लेना चाह रहा हूँ, गुरबाज को अपनी टीम से ड्रॉप कर रहा हूँ। अगर आपको सेफ जाना है तो आप फिर गुरबाज के साथ जा सकते हैं, हो सकता है थोड़ा ठीक कर दें अगर शुरुआत के तीन पेसर्स से बचें। सिर्फ एक बॉलर से नहीं बचना है आपको, तीन तीन बॉलर से बचना है। नेक्स्ट बात करें इब्राहिम जादरान, 59 का एवरेज और रिसेंट फॉर्म देख लो, सिर्फ एक मैच खराब है, बाकी दो मैचेस में आपको एवरेज पॉइंट निकाल के दिए, एक मैच में सेंचुरी भी लगाई है। तो जादरान, इब्राहिम जादरान काफ़ी बढ़िया बैट्समैन है, एवरेज भी देख लो, काफ़ी कम मैचेस खेले और लगभग 700 रन इन्होंने बनाए हुए हैं, रिसेंट फॉर्म भी बहुत ही बढ़िया है। तो इब्राहिम जादरान डेफिनेटली मेरी टीम में होंगे। शाहीन शाह को से इनको भी खतरा रहेगा, लेकिन मैं क्वालिटी बैट्समैन के साथ थोड़ा जाना चाहूँगा। शुरुआत में संभल के खेलते हैं, बाद में बड़े शॉट लगाते हैं। गुरबाज का आप देखो शुरुआत में ही बड़े शॉट्स लगाने जाते हैं, कई बार विकेट खो देते हैं। नेक्स्ट बात करें रहमत शाह, 36 का एवरेज, 14 विकेट इन्होंने निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म बहुत ही खराब है, रिसेंट फॉर्म के चलते हम अपनी टीम में नहीं रख रहे हैं। और शाहिदी की बात करें, टीम के कैप्टन है, 31 का एवरेज है। और मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, मैं थोड़ा सा बॉलर्स और ऑलराउंडर्स पे ज़्यादा जाता हूँ क्योंकि वहाँ पे पॉसिबिलिटी रहती है कि आप थोड़ा ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर पाएँ। और बैटिंग अगर आपको रखना है तो जिसका बेहतर एवरेज है उसको रखना थोड़ा ज़्यादा सेफ है। तो शाहिदी भी मेरी टीम में नहीं है। मोहम्मद नबी की बात करें, 142 मैचेस में 150 विकेट निकाले हैं, 27 का एवरेज है। ये प्लेयर अच्छा है और टीम में बिल्कुल रखा जा सकता है दोनों ही कंडीशन में, क्योंकि कुछ बैटिंग आपको करके देते हैं, बैटिंग ऑर्डर भी ज़्यादा नीचे नहीं है। साथ ही साथ बॉलिंग में पाँच प्लस ओवर है, फाइव प्लस ओवर्स डाल सकते हैं, तो फिर मोहम्मद नबी डेफिनेटली टीम में होंगे।
डिफरेंट वाइस कैप्टन करना है तो नबी मुझे बढ़िया चॉइस नजर आ रहा है, क्योंकि बैटिंग भी अच्छी है और बॉलिंग भी काफ़ी बढ़िया है इनकी। नेक्स्ट बात करें नजीबुल्लाह जादरान, प्लेयर अच्छा, तीस का एवरेज, बैटिंग ऑर्डर नीचे, तो बैटिंग तो आ ही जाएगी क्योंकि इतने विकेट्स तो गिरेंगे ही, ओडीआई मैच है। तो फिर जादरान को रखना है तो रख लो, मैं नहीं रख रहा हूँ, मैं नहीं रख रहा हूँ। हालांकि अगर आप थोड़ा सा और दिमाग लगाएं तो पाकिस्तान शुरुआत में विकेट्स गिराएगी तो नजीबुल्लाह जादरान बाद में बैटिंग करने आ रहे हैं, तो थोड़ा संभल के खेल के एक बड़ी पारी खेल सकते हैं। लेकिन इसके बावजूद मैं ऑलराउंडर और बॉलर्स के साथ थोड़ा सा ज़्यादा जा रहा हूँ, जो आपको डेफिनेटली कुछ पॉइंट्स निकाल के दें। डिफरेंट करना है, नजीबुल्लाह को बिल्कुल अपनी टीम में आप ट्राई कर सकते हो, कमाल का प्लेयर है, कोई नहीं ले रहा है। स्मॉल लीग में तो मैं भी नहीं ले पा रहा हूँ, ग्रैंड लीग में जरूर मैं कोशिश करूँगा अपनी टीम में रखने की। उमरजाई की बात करें, बारह मैचेस, बीस का एवरेज, छः विकेट, रिसेंट फॉर्म ठीक है, कुछ रन आपको करके देंगे। बाकी जो भी लीग्स में खेलते हैं कुछ ना कुछ करके आते हैं, टी ट्वेंटी I में भी अच्छा किया है, तो अगर आप रखना चाह रहे हो तो रख लो, लेकिन वही है स्मॉल लीग में भाई नहीं रख पा रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान के पास भी काफ़ी बढ़िया बॉलर है, बॉलिंग सेक्शन में ये दे के रखे। तो उमरजाई स्मॉल लीग में टीम में हमारी नहीं है, ग्रैंड लीग में रखना है तो आप ग्रैंड लीग में रख लो। राशिद खान की बात करें, 89 मैचेस में 167 विकेट, मोस्टली लोगों के कैप्टन, क्या गलत कर रहे हैं? नहीं कर रहा है भैया, आप देख सकते हो कमाल के प्लेयर हैं और बॉलिंग से आप उम्मीद कर सकते हो दो से तीन विकेट ले जाए एक बार फिर से। पाकिस्तान स्पिनर्स को ज़रूर अच्छा खेलती है, अगर, लेकिन अगर आप राशिद खान हैं, आप कमाल के स्पिनर हैं, तो आप कुछ ना कुछ तो करके देंगे मैच के अंदर। तो आपको अगर कैप्टन करना है तो फर्स्ट बॉलिंग में करो, क्योंकि पाकिस्तान के फर्स्ट बॉलिंग में थोड़े ज़्यादा विकेट्स गिरेंगे, पाकिस्तान की फर्स्ट बैटिंग और अफगानिस्तान की फर्स्ट बॉलिंग, तो पाकिस्तान के ज़्यादा विकेट्स गिरेंगे, राशिद खान कहीं ना कहीं कुछ विकेट्स आपको चटकाते हुए नजर आएंगे। और सेकंड बैटिंग में अगर सेकंड बॉलिंग आ रही है तो फिर राशिद के उतने विकेट्स नहीं है, क्योंकि अगर अफगानिस्तान दो सौ ही रन बना पाती है फर्स्ट इनिंग में, फिर तो पाकिस्तान आसानी से उसको चेस कर लेगा, ज़्यादा विकेट खोएगा नहीं। तो वैसी कंडीशन में ज़्यादा विकेट नहीं मिलेंगे। फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग आ रही है तो फिर आप कैप्टन रख सकते हो। मुजीबुर रहमान, राशिद खान पे सबकी नज़र रहती है, मुजीबुर रहमान इग्नोर हो जाते हैं, सिर्फ एक मैच में विकेटलेस, बाकी दो मैचेस में आप देख सकते हो। तो मुजीबुर रहमान कमाल का स्पिनर है, राशिद खान से तो कंपेयर हम नहीं करेंगे, लेकिन मुजीबुर रहमान भी बहुत बढ़िया स्पिनर है, आप रख सकते हो अपनी टीम के अंदर अगर मैनेज कर पा रहे हो तो। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग पाकिस्तान के बॉलर्स रखना थोड़ा ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि अफगानिस्तान तो मुझे ऑल आउट होते हुए नजर आ रही है, पाकिस्तान की बैटिंग भी थोड़ी ठीक है और बॉलिंग भी आपने देखी है। अब्दुल रहमान की बात करें, एक मैच कोई विकेट नहीं निकाला है तो ट्राई नहीं करेंगे। फजल उल फारूकी चौवन मैचेस पैंसठ विकेट, कुछ ना कुछ भाई ये बंदा भी करके देता है, साथ ही साथ डेथ ओवर्स भी इनको मिलने वाले हैं। तो फर्स्ट बॉलिंग आ रही है तो फिर फजल उल फारूकी को भी आप अपनी टीम में रख सकते हैं। बाकी सेकंड बॉलिंग आ रही है तो फिर ना रखो तो ज़्यादा बेहतर है, फिर हम पाकिस्तान के स्पिनर्स को रखेंगे। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो, आ, ले सकते हो इसका स्क्रीनशॉट भी। बाकी सारे प्लेयर्स अगर नूर अहमद को मौका मिल रहा है अफगानिस्तान के साइड से तो इनके बारे में सोचा जा सकता है, बाकी किसी के नंबर उतने बेहतर नहीं है तो हम टीम में नहीं रखेंगे। चलिए अब हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान की पॉसिबल इलेवन के बारे में। इसका भी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो, ये भी बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग है। बाकी सीधा अब हम प्लेयर्स पे आ जाते हैं और कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट है, कैसे हमें अपनी टीम में रखना है। चलिए सबसे पहले बात करें फ़खर ज़मान के बारे में, सत्रह मैच, सत्तर मैचेस, अड़तालीस का एवरेज, बहुत ही बेहतरीन प्लेयर है। और ये एक ऐसा प्लेयर है जो अटैकिंग भी खेलता है, विकेट भी आसानी से नहीं खोता है। एवरेज देख लो यार, अड़तालीस का बहुत ही बेहतरीन एवरेज होता है। और अगर हम बात करें पाकिस्तान तो सॉरी अफगानिस्तान के पेसर्स की, तो फजल उल फारूकी के अलावा कोई मुझे ऐसा क्वालिटी पेसर नहीं दिख रहा है। अगर आपके पास नवीन उल हक भी खेलते हुए नजर आते तो फिर मैं फिर भी सोचता था कि हाँ थोड़ा खतरा रहेगा, लेकिन फजल उल फारूकी सिर्फ एक ही पेसर सामने वाली टीम पे है, तो क्या जल्दी विकेट खो देंगे, मुश्किल लग रहा है, इसलिए फ़खर ज़मान मेरी टीम में बिल्कुल रहेंगे। इमाम उल हक की बात करें, 51 का एवरेज, फ़खर ज़मान से भी बहुत ही बेहतरीन एवरेज है, इनको टीम से मिस मत करना भी है, कई बार सेंचुरी भी लगा जाते हैं, रिसेंट फॉर्म भी बहुत ही तगड़ा है, इनको आप अपनी टीम में बिल्कुल रखना चाहेंगे। और कोई नहीं रख रहा है, लेकिन रख नहीं रहा है कोई, आप बिल्कुल अपनी टीम में लेके चल सकते हो। खासकर अगर चेजिंग आ जाती है तो, तो बिल्कुल भी मिस मत करना, हो सकता है अफगानिस्तान थोड़ा लो स्कोर बनाए तो ये दोनों बंदे ही चेज कर जाए, वैसी कंडीशन में इमाम उल हक की सेंचुरी भी फिर आ सकती है। तो इमाम उल हक इग्नोर्ड प्लेयर टीम में रख सकते हो, बिल्कुल रख सकते हो। बाबर आजम की बात करें, 59 का एवरेज है, बैटिंग देख लो, रिसेंट फॉर्म बहुत ही तगड़ा, एक मैच में एक रन, उसके अलावा सेंचुरी लगा के आ रहे हैं और 54 भी किए हैं। तो सबसे बेहतर चॉइस हो रही है वाइस कैप्टन की बाबर आजम। और फर्स्ट बैट आ रही है तो फिर आप कैप्टन भी सोच सकते हो, लेकिन फर्स्ट बैट अगर इनकी आ रही है तो फिर मैं कैप्टन करूंगा राशिद खान को, क्योंकि कुछ विकेट्स तो उनके रहेंगे और बैटिंग भी उनकी आ ही रही है। बाकी Babar Azam captain vice captain की सबसे बढ़िया चॉइस है, सेफ रहते हैं, कुछ रन आपको हर मैच में करके देते हैं, टी ट्वेंटी I में भी अच्छा खेलते हैं, आपने रिसेंट फॉर्म देखा ही है। रिजवान की बात करें, 34 का इनका एवरेज है, ओडीआई में बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर्स तो नहीं है क्योंकि 34 का आपका एवरेज है, लेकिन विकेट कीपिंग सेक्शन से हमारे पास और बढ़िया चॉइस भी नहीं है, तो रिजवान ऑब्वियसली बात है हमारी टीम में रहेंगे। और पाकिस्तान के विकेट गिरते हैं तो भाई संभल के खेलते हैं और कई बार मैच फिनिश तक करके जाते हैं, तो रिजवान भी टीम में है। आगा सलमान की बात करें, इनको भी मोस्टली लोग इग्नोर कर रहे हैं, ये भी एक कमाल का प्लेयर है। टेस्ट मैचेस में मैंने देखा है भाई पाकिस्तान जब भी कोलैप्स होती है जल्दी विकेट्स गिरते हैं, ये आके 50 रन मार जाते हैं। पिछले तीन मैचेस भी आप देख लो, 57 बनाए, 58 बनाए, 31 रन बनाए, तो बैटिंग बॉलिंग दोनों से मौका है, दोनों से मौका है। और लोगों की नज़रें नहीं है इनके ऊपर, पता नहीं क्यों नहीं है। आप इन पर नज़र लगा सकते हो, आगा सलमान को अपनी टीम में रख सकते हो अगर मैनेज कर पा रहे हो। ये प्लेयर कमाल का है, बैटिंग भी आ रही है, थ्री डाउन है, मतलब बहुत नीचे नहीं है, खासकर फर्स्ट बैट आ रही है तो आगा सलमान की बैटिंग भी कंफर्म है, सेकंड इनिंग में पाँच से ज़्यादा ओवर्स डाल सकते हैं। तो आगा सलमान एक डिफरेंट चॉइस रखना है तो आप अपनी टीम में रख लो। जैसा मैंने अयान खान आपको बताया था लास्ट मैच के अंदर, यूएई और न्यूजीलैंड की जो सीरीज चल रही है वहाँ पे आप देखें अयान खान ने तीन विकेट निकाल दिए, बैटिंग तो ज़्यादा मौका मिला नहीं। बाकी आज के मैच में उम्मीद की जा सकती है आगा सलमान कुछ ऐसा कर सकते हैं। इफ्तिकार अहमद 12 मैचेस 8 विकेट 41 का एवरेज, प्लेयर बहुत ही बेहतरीन है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे किया है, टीम फिनिशर के रूप में देख रही है, एक एक्सपीरियंस प्लेयर को थोड़ा नीचे भेज रही है। इफ्तिकार अहमद से आप उम्मीद कर सकते हैं दो तीन ओवर डालने की, बाकी बॉलिंग उतनी अच्छी नहीं है, बैटिंग से आप थोड़ा ज़्यादा उम्मीद कर सकते हैं, खासकर फर्स्ट बैट आ रही है तो रख सकते हो। शादाब खान 56 मैचेस में 73 विकेट, 28 का एवरेज है, बढ़िया प्लेयर है, लेकिन विकेट्स बहुत ज़्यादा नहीं मिलते हैं, अगर विकेट निकालते भी हैं ना तो एक से दो विकेट की उम्मीद रहती है, बहुत ज़्यादा विकेट नहीं मिलते हैं। बैटिंग ऑर्डर आप देख ही रहे हैं बहुत नीचे, तो बैटिंग से भी आपको कुछ पॉइंट्स निकाल के देंगे, तो ओडीआई में यार आपको एवरेज पॉइंट वाला नहीं ढूंढना, आपको थोड़ा बढ़िया पॉइंट वाला ढूंढना है। तो एवरेज पॉइंट अगर आपको चाहिए, सेफ्टी बनाना है तो शादाब को कर लो वाइस कैप्टन। थोड़ा सा डिफरेंट अगर करना है तो ऐसे प्लेयर को करो जिसके पास मौका थोड़ा सा ज़्यादा हो, जो क्वालिटी प्लेयर हो। शादाब खान अच्छे प्लेयर है, मैं कोई बुराई नहीं कर रहा हूँ, आप बिल्कुल अपनी टीम टीम में तो लेंगे ही, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन करना है तो कर दो, मैं तो नहीं करूँगा। नेक्स्ट बात करें मोहम्मद नवाज, अट्ठाईस मैचेस में अड़तीस विकेट, सैंतीस विकेट। रिसेंट फॉर्म तो ख़राब है और रिसेंट फॉर्म ख़राब है तो कोई टीम में ले भी नहीं रहा है। क्या हमें लेना चाहिए? मैं तो नहीं ले पा रहा हूँ भैया, क्योंकि हमारे पास और भी बेहतर चॉइसेस हैं। रिसेंट फॉर्म अगर आपका थोड़ा ठीक होता तो बढ़िया रहता। बाकी आपने बॉलिंग देखी है, बॉलिंग उतनी ज़्यादा कुछ खास नहीं है कि आप दो से चार विकेट ले जाएँ। बॉलिंग देख भी लो, सिर्फ थर्टी सेवन विकेट्स निकालें। बैटिंग सेक्शन से भी बहुत नीचे मौका है, तो फिर ये भी हमारी टीम में नहीं है। दस ओवर्स पूरे भी नहीं है, पाँच ओवर्स ही डालेंगे। पाँच शादाब खान के जरूर दस ओवर्स हो सकते हैं, मोहम्मद नवाज पाँच से छः ओवर्स डालते हुए नजर आ सकते हैं। नेक्स्ट बात करें शाहीन अफरीदी, और कमाल का बॉलर है, सभी लोगों को पता है, छत्तीस मैचेस में सत्तर विकेट, हर मैच में विकेट है, हर मैच में, कहीं कोई भी लीग में जाएंगे, कहीं पे भी मैच होगा, टी ट्वेंटी आई हो, टेस्ट हो या ओडीआई हो, हर मैच में विकेट लेते हैं, विकेट लेस बहुत ही कम है, कमाल का बॉलर है। कैप्टन करना चाह रहे हो कैप्टन कर दो, फर्स्ट बॉलिंग अगर आ रही है इनकी तो फिर ये कैप्टन की बहुत बेहतर चॉइस होंगे, और मेरे अकॉर्डिंग तो फिर इनको कैप्टन करके बाबर आजम को आप वाइस कैप्टन कर सकते हैं। शाहीन शाह कमाल का बॉलर है भाई, ज़्यादा बोलने की ज़रूरत मुझे है नहीं, आप भी जानते हैं। कैप्टन हालांकि कोई नहीं कर रहा है। नसीम शाह ये भी एक अच्छा बॉलर है, लोग ज़्यादा जानते नहीं है इसलिए लोग इग्नोर कर रहे हैं। बाकी आप एलपीएल में मैचेस अगर आपने देखे हो, हर मैच में एक एक दो दो विकेट पक्का थे। यहाँ पर रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा आ रहा है, एलपीएल से थोड़ा सा फॉर्म में आ रहा है, तो यहाँ पे भी कुछ विकेट्स तो डेफिनेटली रहेंगे। हरीश रॉफ की बात करें, बाईस मैचेस में उनतालीस विकेट, ये भी कमाल का बॉलर है। तीनों पेसर आपको अपनी टीम में रखने पड़ेंगे, किसी को भी मिस करोगे तो फिर अपनी विनिंग्स भी मिस कर सकते हो। खासकर फर्स्ट बॉलिंग अगर पाकिस्तान की आ रही है तो बिल्कुल किसी को मिस मत करना, किसी पे रिस्क मत लेना, तीनों के साथ जाओ, कुछ विकेट्स तीनों के पास हैं और तीनों के दस दस ओवर्स भी हैं। प्लस पॉइंट है कि तीनों दस दस ओवर्स डालेंगे। बाकी आप देखो तो दस ओवर और किसी के आप कंफर्मेशन से नहीं कह सकते। बाकी यहाँ से क्या किसी को मौका मिल रहा है? मेरे अकॉर्डिंग तो भाई नहीं मिल रहा है। जो प्लेइंग इलेवन मैंने आपको भी बताई है वो बेस्ट है, वो बेस्ट प्लेयर है। वसीम जूनियर को मौका मिलता है तो स्टेट्स आप देख सकते हैं। अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं कैप्टन के बारे में। कैप्टन सबसे बड़ा सवाल होता है कि आज के मैच में कैप्टन किसे करना है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ common GL captain. Common GL captain से मेरा मतलब है ग्रैंड लीग में आपको इनको इनको रखना है और मोस्टली लोग इनके साथ जा रहे हैं। पहला नाम आ रहा है बाबर आजम, दूसरा राशिद खान। इनको मोस्टली लोग ट्राई कर रहे हैं क्योंकि दोनों प्लेयर बड़े हैं, दोनों के बारे में सब जानते हैं और रिसेंट फॉर्म भी दोनों का अच्छा है, तो बिल्कुल कर सकते हो। सेफ जाना चाह रहे हो तो आप सेफ चले जाओ। कुछ अगर डिफरेंट मैच के अंदर होता है तो शाहीन शाह अफरीदी कैप्टन बनते हुए आपको नजर आ सकते हैं। फर्स्ट बॉलिंग आती है तो चार पाँच विकेट भी ले जा सकते हैं और अफगानिस्तान को बैकफुट पर ला सकते हैं। और यहाँ से शादाब खान एक मैंने डिफरेंट चॉइस रखी हुई है क्योंकि बॉलिंग से अगर थोड़ा बहुत टर्न मिलता है तो स्पिनर पाँच छः ओवर्स तो डेफिनेटली रहेंगे, हो सकता है दस ओवर्स भी मिल जाए तो कुछ विकेट्स हो सकते हैं। और बैटिंग अगर आ जाती है, बैटिंग के चांसेस कम है कि पाकिस्तान के इतने विकेट्स गिरेंगे, तो फिर आप बैटिंग भी कुछ करके दे सकते हैं। मोहम्मद नबी, इनको भैया ये ये भी एक अच्छा प्लेयर है जो इग्नोर हो रहा है, बहुत ज़्यादा इग्नोर हो रहा है। और आप देखते हैं सारे लोग फोकस कई बार करते हैं राशिद खान के ऊपर, लेकिन ज़्यादा पॉइंट्स लेके चले जाते हैं मोहम्मद नबी, क्योंकि बैटिंग भी अच्छी है, राशिद की बैटिंग ठीक है, लेकिन मोहम्मद नबी प्रॉपर बैट्समैन है, तो मोहम्मद नबी की बैटिंग भी अच्छी है। साथ ही साथ हम बात करें बॉलिंग में भी पूरे ओवर्स हैं, पूरे नहीं तो पाँच पाँच के तो ऊपर ओवर डालेंगे ही और समझदारी से बॉलिंग करते हैं, तो ये भी थोड़ी सी अच्छी चॉइस बनना है, डिफरेंट अगर आपको करना है तो। मोस्टली लोग जाएंगे राशिद खान के साथ, मुझे लग रहा है नबी आज राशिद से थोड़े ज़्यादा पॉइंट्स ले जा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, low selection big reward player, और ये सेक्शन तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खासकर फर्स्ट मैच में ये बहुत ज़्यादा काम का होता है, क्योंकि लोग टीम बनाते हैं सिलेक्शन परसेंटेज के अकॉर्डिंग, जिसको शुरुआत में लोगों ने ले लिए लोग उसी का सिलेक्शन परसेंटेज बढ़ाते बढ़ाते और ऊपर ले जाते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताऊं, आगा सलमान बैटिंग कमाल की है, थर्ड डाउन बैटिंग आएंगे और बॉलिंग भी मिलेगी, कुछ ओवर्स मिलेंगे और पाँच से छः ओवर्स तो पक्का है। और अगर शादाब खान, नवाज या आगा सलमान तीनों स्पिनर हैं, जिसने थोड़ी बढ़िया बॉलिंग की उसके दस ओवर्स भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे आगा सलमान एक अच्छी चॉइस है, बैटिंग भी बढ़िया है। और इमाम उल हक इग्नोर इग्नोर्ड प्लेयर, लगभग साठ का या पचास के ऊपर एवरेज अभी मैंने आपको बताया था, तो बिल्कुल ट्राई किया जा सकता है। नसीम शाह से उम्मीद की जा सकती है भाई फिर से आप दो तीन विकेट निकाल के दें। शुरुआत के ओवर शाहीन शाह और नसीम शाह डालते हैं, हरीश रऊफ आपने देखा है मिडिल ओवर्स में आते हैं और कई बार डेथ में भी आ जाते हैं। तो ये तीन प्लेयर बहुत ही कमाल के प्लेयर हैं, सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है, ये बहुत कम है, जाके आप चेक करना। आगा सलमान तो दूर दूर तक किसी के पास नहीं है, इमाम उल हक का भी मैंने देखा तीस के आसपास है और नसीम शाह को भी लगभग तीस परसेंट के आसपास लोग ही ले रहे हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग इनको लोग नहीं लेंगे, आप ले सकते हो, किन्हीं दो को अपनी टीम में रख लो, बहुत ऊपर आपकी टीम रहने वाली है। लास्ट मैच अगर आपको याद होगा अयान खान को इसी सेक्शन में बताया था, तीन विकेट उन्होंने निकाले। तो ये डिफरेंट सेक्शन होता है लो सिलेक्शन वाला, इसमें से जिसका आपको लग रहा हो, जिसके आपको नंबर्स बेहतर लग रहे हो, कंडीशन के अकॉर्डिंग भी बताता हूँ, उसको अपनी टीम में रख सकते हो। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि captain vice captain small league में हमें कैसे करना है। स्मॉल लीग में कैसे करना है, पाकिस्तान अगर फर्स्ट बॉलिंग कर रही है, कंडीशन सुन लेना, कंडीशन के अकॉर्डिंग कैप्टन वाइस कैप्टन मैं आपको बता रहा हूँ, कोई नहीं बताता यार, आप किसी की भी वीडियो जाके देखो, लोग आपको सिर्फ एक कैप्टन वाइस कैप्टन बता देंगे और आप फंस जाओगे अगर कंडीशन चेंज हो गई तो, फिर वो ऑप्शन आपको नहीं देते। मैं आपको ऑप्शन दे रहा हूँ, सबसे पहले पाकिस्तान फर्स्ट बॉल कर रही है तो कैप्टन आपको रखना है शाहीन शाह अफरीदी, क्योंकि शाहीन शाह अफरीदी फर्स्ट बॉलिंग खतरनाक बॉलर, चार से पांच विकेट ले जा सकता है। तो शाहीन शाह अफरीदी फर्स्ट बॉल में कैप्टन हो सकते हैं। वाइस कैप्टन करना है बाबर आजम को कर दो, ऊपर से चेस करके देंगे आपको, वन डाउन बैटिंग आएंगे, सेकंड इनिंग में अगर ज़्यादा स्कोर नहीं होता, एक आध विकेट अगर गिरता है पाकिस्तान का तो ये चेस कर जाएंगे। बाकी हरीश रऊफ, हरीश रऊफ भी आप देख सकते हैं कमाल का बॉलर है, दोनों कई बार कैप्टन वाइस कैप्टन बनते हुए भी नजर आते हैं। तो शाहीन और हरीश रऊफ को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो या वाइस कैप्टन आप नवाज को, सॉरी बाबर को रख सकते हैं। अगर पाकिस्तान की बैटिंग फर्स्ट आ जाती है तो क्या करना है, तो फिर आप राशिद को कैप्टन कर सकते हो। रीजन मैं आपको बता देता हूँ, फर्स्ट बॉलिंग मतलब पाकिस्तान के विकेट्स गिरेंगे, और पाकिस्तान के विकेट्स अगर गिरे तो क्या ये क्वालिटी बॉलर एक दो विकेट नहीं ले जा पाएगा? बिल्कुल भाई, दो से तीन विकेट हो सकते हैं। सेकेंड इनिंग्स में मैं देख रहा हूँ अफगानिस्तान के तो दोनों कंडीशन में विकेट्स गिरेंगे क्योंकि पाकिस्तान की बॉलिंग बहुत ही तगड़ी है, तो सेकेंड इनिंग्स में कुछ रन्स भी करके दे सकते हैं, लेकिन रन से उम्मीद मत करना, बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे। फर्स्ट इनिंग में दस ओवर्स हैं तो कुछ विकेट्स आपको निकाल के दे सकते हैं। बाकी एक और चॉइस है, फर्स्ट बैटिंग में बाबर आजम को भी रख सकते हो कैप्टन, क्योंकि पूरी बैटिंग मिलेगी, पूरी बैटिंग मिलेगी तो हो सकता है बंदा शतक के आसपास भी मार दे, तो फिर बाबर आजम या राशिद खान किसी एक को रख लेना। वाइस कैप्टन फिर आप शाहीन शाह को रख सकते हो, सेकंड इनिंग्स में भी विकेट्स है, और वाइस कैप्टन नबी भी एक अच्छी चॉइस बन रहे हैं। तो ये मैंने दोस्तों आपको बता दिया, दो पेयर मैंने यहाँ पे आपको बताया, और यहाँ पे देखो कैप्टन तो मेरा फिक्स है, वाइस कैप्टन की मैंने दो चॉइसेस बनाए। तो ये चॉइसेस के अकॉर्डिंग, ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आप अपना कैप्टन वाइस कैप्टन चुन सकते हैं। मेरा क्या है, कैप्टन वाइस कैप्टन इन्हीं में से रहेगा, लेकिन मैं थोड़ी सी कंडीशन देखूंगा कि टॉस के बाद एक्चुअल में हुआ क्या है, या लाइनअप में कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर है तो उसे भी फिर हम सोच सकते हैं। तो ठीक है, आप समझ गए होंगे। बाकी मैं भी अब आपको टीम भी बता देता हूँ कि मेरी टीम किस तरीके की बन रही है, मैं कैसे कैप्टन वाइस कैप्टन कर रहा हूँ। उसके पहले अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, मेहनत पसंद आ रही है, कुछ डिफरेंट लग रहा है, अगर आपको डिफरेंट लग रहा है ना तो ही आप वीडियो को लाइक करना, क्योंकि काफ़ी सारे लोग आपने ऑलरेडी हो सकता है किसी की वीडियो देखी हो, सब अच्छा कर रहे हैं, लेकिन मैं जो सेक्शन आपको लेके आता हूँ ना वो कोई आपको कवर नहीं कर रहा है, और वो काम भी करता है, ऐसा नहीं कि काम नहीं कर रहा है। तो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल के साथ पहली बार जुड़ रहे हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं टीम। चलिए दोस्तों अब हम टीम के बारे में भी बात कर लेते हैं। आ, क्या मैंने टीम बनाई है कंडीशन के अकॉर्डिंग, और भाई हम बहुत ही बढ़िया टीम मैं आपको बताऊंगा। उसके पहले अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से कनेक्ट नहीं हुए तो आप टेलीग्राम पे आ सकते हैं। फाइनल जो भी कोई अपडेट होगा आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, और पूरे ग्यारह प्लेयर्स के साथ जो फाइनल टीम होगी वो भी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। उसके पहले मैं बता देता हूँ कि सही में विनिंग्स हो रही है कि नहीं हो रही है। ये लास्ट मैच भी देख सकती हो, यूएई न्यूजीलैंड भी हम कवर कर रहे हैं, और इंडिया आयरलैंड की जो सीरीज चल रही है वो भी लगातार मैं आपको वीडियोस प्रोवाइड कर रहा हूँ, टीम भी प्रोवाइड कर रहा हूँ। लास्ट मैच आप देख सकते हैं न्यूजीलैंड यूएई बढ़िया विनिंग्स की है, अयान खान को डिफरेंट बताया था। आज का मैच भी पहला मैच है, बहुत कुछ है डिफरेंट करने को, बहुत कुछ डिफरेंट करने को है जो आपको विनिंग कराने वाला है। तो वीडियो भी आप देख लेना, बाकी टेलीग्राम पे भी आ जाना, टेलीग्राम की भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलती है, और टेलीग्राम पे कंडीशन के अकॉर्डिंग मैं एक डिफरेंट प्लेयर अपनी टीम में जरूर रखता हूँ। फर्स्ट मैच आपने देखा यूएई वाला, सिद्दीक हमने अपनी टीम में रखा, फर्स्ट बॉल आई थी। सेकंड मैच आपने देखा फिर से फर्स्ट बॉल अयान खान हमारी टीम में था। तो आज के मैच में क्या हमें डिफरेंट करना है और टॉस के अकॉर्डिंग टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं फर्स्ट कमेंट पे टैप करके। चलिए बाकी यार स्मॉल लीग में कहाँ इन्वेस्टमेंट होगा यार, स्मॉल लीग में कुबेरा में इन्वेस्टमेंट होगा। रीज़न आपको बता देता हूँ, तीन बैट्समैन तीन बॉलर्स लेने कंपलसरी, जहाँ पे ओपोनेंट फंसेगा वहीं पे आज हम विन करेंगे। आज के मैच में बहुत कुछ डिफरेंट करने को है, तो हम ऐसे प्लेयर्स को ट्राई करने वाले हैं जो हमें डेफिनेटली विन कराए। तो टेलीग्राम पे भी आप I hope आ गए होगे, फाइनल टीम भी वही मिलेगी। साथ ही साथ कुबेरा पे अगर खेलना चाह रहे हो, और कुबेरा पे एक और फीचर है मैं आपको बता भी देता हूँ, ये मान लीजिए इंडिया वाला मैच है तो यहाँ पे आप डुओ भी खेल सकते हैं, सिर्फ एक प्लेयर चूज़ करके। एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, यहाँ पे मान सकते हैं आपकी अगर आपको लग रहा है तिलक वर्मा आज अच्छा करेंगे तो तिलक वर्मा को चूज़ करके उस पर टैप करो और जो भी आपको अमाउंट लगाना है सिर्फ उसी पर लगा सकते हो। एक ही प्लेयर आपको सारा अमाउंट विन करा सकता है। तो कुबेरा में ये दो फीचर हैं, इसलिए मैं स्मॉली कुबेरा पे खेलता हूँ, डुओ भी मैं कुबेरा पे खेलता हूँ। तो कुबेरा पे अगर खेलना चाह रहे हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके डाउनलोड आप कर सकते हैं और कुबेरा ऐप पे खेल सकते हैं। चलिए टीम दोस्तों हम देख लेते हैं, और थोड़ा वीडियो पहले रिकॉर्ड हो रहा है इसलिए आप देख रहे हैं कि ये वाले मैचेस भी अभी मैंने वीडियोस तो इनके आपको प्रोवाइड किए हैं, कंप्लीट नहीं हुए। बाकी दोस्तों हम बात कर लेते हैं सबसे पहले टीम के बारे में और शुरुआत करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। तो रिजवान मेरी टीम में, गुरबाज, काफ़ी सारे लोग जा रहे हैं गुरबाज के साथ, डर लगता है गुरबाज से तो आप चले जाओ, लेकिन मेरे पास रीज़न है ड्रॉप करने का कि सामने शाहीन शाह दिखेंगे और पहला दूसरा विकेट तो शाहीन शाह का फेवरेट होता है, पहला दूसरा विकेट ज़रूर वो निकालते हैं। पहले शुरुआत में एक स्पेल रहेगा चार पाँच ओवर का, कुछ विकेट्स वहाँ पे रहेंगे। तो गुरबाज मुझे डर लग रहा है, अगर आपको रखना है, गुरबाज से डरते हो क्या कमाल कर जाएगा तो फिर आप रख सकते हो। मेरी टीम में तो नहीं है, मैं रिजवान के साथ जाना थोड़ा सा ज़्यादा पसंद करूँगा, थोड़ा सा सेफ खेलते हैं और ज़्यादा बड़े शॉट शुरुआत में नहीं लगाते। प्लस पॉइंट है कि ओपनिंग में नहीं आएंगे रिजवान तो फिर बाद में थोड़ा सा ठीक कर जाएंगे। और पाकिस्तान के भी इतने विकेट्स तो गिरेंगे कि रिजवान की बैटिंग आ जाए। अगर चेजिंग आ रही है तो फिर रिजवान की जगह आप गुरबाज को रख सकते हो। अगर पाकिस्तान की चेजिंग आ रही है, हो सकता है अफगानिस्तान थोड़ा सा लो स्कोर बनाए, फिर रिजवान की उतनी बैटिंग ना आए, लेकिन मैं रिजवान थोड़ा ज़्यादा बेहतर बैट्समैन मानता हूँ, इसलिए रिजवान के साथ में जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन से बात करें, बाबर आजम टीम में, फ़खर ज़मान टीम में, इब्राहिम जादरान टीम में, और यहाँ पे एक प्लेयर छूट रहा है, इनको भी मैं अपनी टीम में बिल्कुल मैनेज करना चाहूँगा। इमाम उल हक काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, पचास के ऊपर एवरेज है, रिसेंट फॉर्म भी बहुत तगड़ा है, तो मैं कुछ ना कुछ डिफरेंट करके इनको अपनी टीम में मैनेज करना चाहूँगा यार, बेहतरीन प्लेयर। और इब्राहिम जादरान पे अगर रिस्क लेना है, ये भी प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, तो फिर इनकी जगह आप इमा, इमाम उल हक को रख सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल तो मैंने इमाम उल हक को नहीं रखा है, बाकी आप देख सकते हैं कंडीशन के अकॉर्डिंग हम इनके साथ जा सकते हैं। अगर चेजिंग आ रही है तो फिर बिल्कुल हम जा सकते हैं। बाकी अगर आप एक और थोड़ा सा दिमाग लगाओ तो जब गुरबाज को शाहीन शाह से खतरा है तो क्या इब्राहिम जादरान को नहीं है? इब्राहिम जादरान को भी शाहीन शाह से खतरा रहेगा, दोनों ओपनिंग आएंगे, तो अगर ज़्यादा बड़ा रिस्क लेना है तो दोनों को ड्रॉप कर दो। मैं थोड़ा गुरबाज पर रिस्क ले रहा हूँ क्योंकि इब्राहिम जादरान का रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है, प्लेयर भी अच्छा है, इसलिए इब्राहिम जादरान टीम में है। लेकिन इमाम उल हक को भी इग्नोर मत करना, अपनी टीम में ले पा रहे हो तो बिल्कुल रखना, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे नजीबुल्लाह जादरान। नजीबुल्लाह जादरान की बैटिंग ऑर्डर नीचे और एवरेज भी तीस का है, ज़्यादा खास नहीं है, तो हम अपनी टीम में नहीं रखना है। रहमत शाह को रखना है तो रख लो, इनको भी मैं मैनेज नहीं कर पा रहा हूँ, शाहिदी भी टीम में नहीं है। इफ्तिकार चाचू की बात करें तो बैटिंग ऑर्डर तो बहुत ही ज़्यादा नीचे है, बॉलिंग से कुछ ओवर्स मिल सकते हैं लेकिन बॉलिंग उतनी बेहतर नहीं है, तो फिलहाल तो मैं नहीं जा रहा हूँ क्योंकि अगर हमने टीम में ले लिया और बैटिंग ही नहीं आई तो भाई फिर टीम बेकार हो सकती है, इसलिए इफ्तिकार भी मेरी टीम में नहीं है, बाकी ज़्यादा चॉइसेस नहीं है। मैं सिर्फ यहाँ पे हक आपको सजेस्ट करूँगा कि हक को अगर मैनेज कर पा रहे हो तो टीम में तो रख लो, मैं फ़िलहाल तो नहीं ले रहा हूँ, बाकी जहाँ तक है मैं अपनी टीम में ट्राई करना चाहूँगा। ठीक है, ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, शादाब खान टीम में, मोहम्मद नबी टीम में, और क्या चॉइस है? और यहाँ पे आप देख सकते हैं नवाज़ भी एक चॉइस है, नवाज़ बैटिंग ज़्यादा चल नहीं रही है, बैटिंग ऑर्डर नीचे भी है, बॉलिंग उतनी कमाल की है नहीं, स्टैट्स भी आपने देख ली, तो नवाज टीम में नहीं है, रखना है तो रख लो। आगा सलमान थोड़ी सी बेहतर चॉइस है, अगर हम नवाज से कंपेयर करें, आगा सलमान की बैटिंग अच्छी है और बैटिंग ऑर्डर भी नीचे है, तो आगा सलमान को रख पा रहे हो आप अपनी अपनी टीम में तो आगा सलमान को रख लेना। फिलहाल मेरी टीम में आगा सलमान भी नहीं है, नबी और शादाब खान दोनों दोनों ऑलराउंडर सेक्शन से मेरी टीम में। बॉलिंग सेक्शन से बात करें, राशिद खान हमारी टीम में, शाहीन शाह हमारी टीम में, हरीश रऊफ हमारी टीम में, और नसीम शाह सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है, मेरे लिए मैटर नहीं करता, प्लेयर कमाल का है तो मैं अपनी टीम में बिल्कुल रखूंगा। और अगर फर्स्ट बॉलिंग आ रही है पाकिस्तान की तो बिल्कुल होंगे, फर्स्ट बॉलिंग नहीं आ रही है तो इनकी जगह आप या तो फजल उल फारूकी को रख लो, क्योंकि इनकी फर्स्ट बॉल आएगी अगर पाकिस्तान की नहीं आ रही है तो, या तो फिर यहाँ से आप फिर इमाम उल हक को भी अपनी टीम में जगह दे सकते हो। मेरी टीम में फ़िलहाल बॉलर्स हैं, क्योंकि आप ओडीआई देखते हैं, दोनों ही टीम ऐसी हैं कि विकेट्स खो देंगी, और अफगानिस्तान के थोड़े कम विकेट्स गिरेंगे, पाकिस्तान सॉरी पाकिस्तान के थोड़े कम विकेट्स गिरेंगे, अफगानिस्तान ज़्यादा विकेट्स खोएगा। और क्या चॉइस है, और यहाँ से उमरजाई भी एक चॉइस है, रखना है तो रख लो, मैं तो नहीं रख पा रहा हूँ पर्सनली, क्योंकि आप देख रहे हैं ना बहुत सारी चॉइसेस हैं। और नूर अहमद भी एक चॉइस बन रहे हैं अगर खेलते हैं तो, फिलहाल तो नहीं खेल रहे हैं। बाकी आप देख सकते हो मुजीबुर रहमान को भी मैं अपनी टीम में जगह दे रहा हूँ। पाकिस्तान नो डाउट स्पिनर्स को काफ़ी बढ़िया खेलता है, लेकिन मुजीबुर रहमान अच्छे बॉलर हैं, अच्छे बॉलर हैं। और अगर फर्स्ट बॉल नहीं आ रही है मुजीबुर रहमान की, मतलब फर्स्ट बॉल अफगानिस्तान की नहीं आ रही है, तो फिर मैं मुजीब को ड्रॉप करके या तो आगा सलमान के साथ में जा सकता हूँ, या आप देख सकते हैं इंजमाम उल हक, सॉरी इंजमाम उल हक नहीं है, इमाम उल हक है। इंजमाम उल हक तो काफ़ी टाइम पहले खेलते थे। तो मैंने आपको चॉइसेस बता दी और कंडीशन के अकॉर्डिंग जहाँ तक मैंने आपको दोनों चॉइसेस बता दी, किसकी फर्स्ट बॉल किसकी फर्स्ट बैट, तो फिर इमाम उल हक को हम अपनी टीम में मैनेज कर पाएंगे। फिलहाल नहीं है, कंडीशन मैंने आपको बता दी है। ठीक है, कैप्टन मैंने किया है किसे, कैप्टन मैंने किया है राशिद खान को और वाइस कैप्टन मैंने किया है बाबर आजम को। अगर आपको रिवर्स करना है तो रिवर्स भी कर सकते हो, लेकिन बाबर आजम को मैं चेजिंग में कैप्टन वाइस कैप्टन थोड़ा सा डर रहा हूँ, चेजिंग में वाइस कैप्टन करूँगा, फर्स्ट बैट आ रही है तो कैप्टन कर लेंगे, क्योंकि अगर अफगानिस्तान ने लो स्कोर बनाया, मान लीजिए डेढ़ सौ के आसपास रन बनाए, तो हो सकता है ओपनर्स ही चेस कर जाएँ पाकिस्तान के, तो फिर बाबर को उतना बैटिंग का मौका नहीं मिलेगा, इसलिए मैं वाइस कैप्टन करूंगा चेजिंग में। फर्स्ट बैट आ रही है तो कैप्टन की भी अच्छी चॉइस है, बिल्कुल रख सकते हो। डिफरेंट करना है तो मोहम्मद नबी एक बढ़िया चॉइस है, मोहम्मद नबी के साथ जाया जा सकता है। थोड़ा और अच्छा करना चाह रहे हो, फर्स्ट बॉल अगर आती है पाकिस्तान की तो शाहीन शाह अफरीदी भी कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाएंगे। वैसी कंडीशन में आप शाहीन शाह को कैप्टन और बाबर को वाइस कैप्टन कर सकते हो। ठीक है, कुछ इस तरीके की दोस्तों टीम हो रही है। बाकी फाइनल जो टीम होगी वो आपको टेलीग्राम पे मिलेगी और चॉइसेस मैंने आपको बता दी हैं। कंडीशन के अकॉर्डिंग आप भी अपनी टीम थोड़ी सी चेंज कर सकते हो और मैं भी जब चेंज करूंगा तो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा दूंगा। तो टेलीग्राम चैनल पे आ जाना, लिंक डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन से भी ज्वाइन कर सकते हो। बाकी अगर वीडियो में कुछ हेल्पफुल लगा है, कुछ पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल के साथ पहली बार जुड़ रहे हो तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हो। वीडियो देखने के लिए thank you and thank you so much.